क्यों इतनी देर क्यों लगा दी आने में? सारा काम पड़ा है और तू अब आ रही है। तुझे पता है ना कल से छठ पूजा शुरू है, मेरा व्रत है। मालकिन वो बच्चों को स्कूल छोड़ने चली गई थी। आज उनके पापा की तबीयत ठीक नहीं है। ये अच्छा बहाना है। रोज तो कोई ना कोई बहाना बना लेती है देर से आने का। जा, जाकर पहले बर्तन कर ले और सुन, शाम को मशीन लगा लियो, कपड़े पड़े हैं धोने को। मालकिन, कल मेरा भी छठ पूजा व्रत है। मैं शाम को जल्दी आकर काम कर जाऊँ। ठीक है ठीक है, कर चाहिए अब जा, जाकर काम कर। खड़ी क्यों है? अब क्या हुआ? मालकिन, वो छठ पूजा के लिए सामान खरीदना था। कुछ रुपए एडवांस चाहिए थे। शाम को कपड़े धोने आएगी, फिर बात करूँगी। अभी मैं काम कर रही हूँ, अभी जा। शोभा काम निपटा कर घर आ जाती है।
शोभा, ये दो सौ रुपए रख ले, मैंने मालिक से उधार मांगे थे, कल तेरी पूजा के काम आ जाएँगे।
मैंने मालकिन से भी पैसे मांगे हैं, शाम को वो मुझे एडवांस थोड़े से रुपए दे देंगी। मम्मी, तुम्हारा छठ पूजा का व्रत है तो तुम खीर पूड़ी और सब्ज़ी बनाओगी ना? हाँ शालू बिटिया, मैं तुम सबके लिए प्रसाद बनाऊँगी। शोभा शाम के समय कपड़े धोने के लिए जाती है। ढेरों कपड़े धोने के बाद शोभा अपनी मालकिन से कुछ रुपए मांगती है। उस समय मालकिन अपनी छठ पूजा के लिए सामान मंगा कर रख रही थी। रामदीन, ये पूजा का सारा सामान रसोई में रख दे। फल, मेवा, बाँस की टोकरी और भी सारा सामान जो भी छठ पूजा का आया है, बिल्कुल तरीके से रसोई में रखना।
सुषमा, और कुछ मंगाना है तो बता दो, मैं बाज़ार जा रहा हूँ, लेता आऊँगा।
मालकिन, वो कपड़े धुल गए थे। वो सुबह मैंने आपसे कहा था कुछ रुपए एडवांस के दे देती मुझे, पूजा के लिए सामान लेना है। अभी रुक जा, देख नहीं रही है काम कर रही हूँ, थोड़ी देर इंतज़ार कर। शोभा पैसे लेने के इंतज़ार में खड़ी रहती है और उसकी मालकिन छठ पूजा के सामान की लिस्ट बनाती रहती है। शोभा को खड़े खड़े एक घंटा बीत जाता है। इतनी देर में मालकिन का पति भी सामान लेकर घर आ जाता है। अच्छा हुआ तुम बाकी का सामान ले आए। पता नहीं कल से व्रत शुरू है, अब शुरू करूँगी तो सुबह तक तैयारी कर पाऊँगी। मालकिन रात होने वाली है, मुझे बाज़ार भी निकलना है, बाज़ार में भीड़ हो जाएगी, आप मुझे वो पैसे दे देती। पैसे तो मैं दे देती, पर हमारा इतना खर्चा हो गया है, अब तू ही बता, तू ऐसे एडवांस रुपए मांगती रहेगी तो हम तो तर गए, मैं एडवांस नहीं दे सकती। देख, पहले ही हमारा छठ पूजा के लिए इतना खर्चा हो गया है, अब मैं तेरे मालिक से अगर कहूँगी कि तू एडवांस रुपए मांग रही है तो वो मना कर देंगे, इसलिए मैं नहीं दे सकती। मालकिन पर आप तो कह रही थी शाम को आप दे दोगी, मेरा व्रत है। मालकिन मुझे बहुत ज़रूरत है पैसों की, आजकल सूप दौरा सब कुछ बाँस की टोकरी बहुत महँगा आता है, कम से कम दो हज़ार से तीन हज़ार रुपए का सामान आएगा मालकिन। नहीं, तू चाहे मुझे सही समझ या गलत समझ, मैं अभी नहीं दे सकती। अभी तेरे मालिक कमरे में सो गए हैं, अभी तू जा, मेरा दिमाग मत खा। शोभा की मालकिन ने उसका अच्छा फ़ायदा उठाया था। एक गरीब की छठ पूजा एक अमीर के लिए कोई मायने नहीं रखती थी, ये उसकी मालकिन ने साबित कर दिया था। शोभा घर जाकर खूब रोती है। हे छठ मैया, मैं भी आपका व्रत रखना चाहती हूँ, पर सामान के लिए पैसे नहीं है, मैं क्या करूँ?
घर में पूरी पकवान कैसे बनाऊँगी मैया? शोभा के पास जो थोड़ा बहुत सामान था वो उसी से ही अगले दिन व्रत को प्रारंभ करती है और घाट पर पूजा करने जाती है। उसी घाट पर शोभा की मालकिन भी पूजा करने के लिए आई हुई थी। वो ढेरों पूरी पकवान से छठ मैया की पूजा करने के लिए पानी में जा रही थी। अचानक उसका पैर फिसल जाता है और वो बहुत तेज पानी के बहाव में गिरती है। ओरी मोरी मैया, मैं गई, मेरा पैर गया। सुनो जी, मेरा पैर उठ नहीं रहा। आह, लगता है मेरे पैर की हड्डी टूट गई है।
अरे ये क्या हो गया? रुको, मैं किसी से मदद लेकर तुम्हें किनारे तक ले चलता हूँ।
तभी शोभा की नज़र अपनी मालकिन पर जाती है। क्या हुआ मालिक? मालकिन के पैर में क्या हुआ है?
पूजा करने के लिए पानी में जा रही थी, चिकनी मिट्टी पर पैर फिसल गया। लगता है पैर की हड्डी टूट गई है, मुझे इसे हॉस्पिटल ले जाना होगा।
सुनो जी, जरा इधर आओ, हमें इनके साथ चलना चाहिए। रुकिए मालिक, हम आपकी मदद करते हैं। शोभा अपने पति के साथ उनकी मदद करती है। वो लोग सुषमा को लेकर हॉस्पिटल पहुँचते हैं।
घबराने की कोई बात नहीं है, एड़ी में फ्रैक्चर नहीं है, हल्का मांस फटा है, कुछ दिनों में आराम आ जाएगा।
अब मैं घाट पर कैसे जाऊँगी? मेरा तो छठ पूजा का व्रत है।